इस्टिन और फिलिस्तीन के बीच चल रहे युद्ध के दौरान लोग अपनी सहानुभूते दिखाने के लिए या फिर युद्ध के स्थिते दिखाने के लिए तस्वीरे और वीडियोज शेर कर रहे हैं ऐसे में कैनेडियन सिंगर जस्टिन वीबर ने ये तस्वीर इंस्टाग्राम पर शेंड की थी इस पर इसरायल के लिए प्रातना करने की बात लिखी है हाला कि कुछ समय बाद उन्होंने ये स्टोरी हटा दी थी ये तस्वीर इंस्टाग्राम पर चर्च ओम नामक एक मोबाइल एप्लिकेशन के हैंडल ले भी पोस्ट की थी और जस्टिन बीबर ने इस एप को प्रमोट किया था हाला कि बाद में इस अकाउंट ने भी ये पोस्ट डिलीट कर दिया था तो क्या वाकई में ये तस्वीर हाल में इसरायल और फिलिस्तीन के बीच चल रही युद्स से जुड़ी है ओल्ट न्यूज ने चानबीन की और पाया कि ये तस्वीर ना सिर्फ पुरानी है बनकी गाजा की है गूगल पर इस कथे तस्वीर को रिवर्स इमेज सर्च करने पर हमें 23 मई 2021 को पबलिष्ट इंडिया टुड़े की ये रिपोर्ट मिली Associated Press की फीड से पबलिष्ट इस रिपोर्ट के मताबिक गाजा में इसरायली हमले के एक हफते बाद यानि 22 मई 2021 को ये तस्वीर खीची गई थी ध्यान हो कि 15 मई 2021 को इसरायल ने गाजा की बिल्डिंग्स पर हमला किया था इसमें एक गाजा टावर भी था जिसमें News Agency Associated Press और Al Jazeera का ओफिस था The Telegraph की इस रिपोर्ट में गाजा शहर में इसरायली हमले में द्वस्त हुई बिल्डिंग्स की ड्रोन कैमेरे से ली गई फोटेज दिखाई गई है जो की कथे तस्वीर से मैच होती है Independently इस तस्वीर की Location verify करने के लिए हमने Google Earth Pro पर गाजा शहर की satellite image देखी इस पर 3D Buildings Layer की मदद से हमने वाइरल तस्वीर में दिखने वाली इस बिल्डिंग को गाजा के मैप में देखा तो पाया कि ये वही location है स्क्रीन पर आप GIF के माद्यम से की गई comparison देख सकते है इसमें कथे तस्वीर में दिखने वाली बिल्डिंग दिखती है ध्यान दे की 3D image मैप इतने जल्ली अपडेट नहीं होता है इसलिए 2022 के latest map में भी 2021 से पहले की 3D image दिखती है Google Map पर इसी location पर ये shopping mall भी दिखता है जिसका नाम Capital Mall है और ये viral तस्वीर में भी दिखता है पूने का footage है इस building का नाम अल शरूप था जिसके पीछे वाले घर का structure भी वाइरल तस्वीर में दिखने वाले structure से मेल खाता है यानि ये तस्वीर गाजा की है और इसका हाल के युद्ध से कोई लेना देना नहीं है ये 2021 में गाजा में हुए इसरायली हमले में द्वस्त हुई building की तस्वीर है